हलो इस्टुएंट्स, स्वागत है आप सभी का और बार बार मैं कहा रहा हूं कि देखिए क्वेस्टिन फिर से ये जो है क्वेस्टिन एंड्री ने प्यूछा है और मुझे खुसी हो रही है ये बात बताने के लिए क्योंकि मैं बहुत सारे competitive exam भी मैं बताया हूं और एज टीचर में बहुत दिनों तक, DAVs में बहुत दिनों तक मैं टीचर रहा हूं यहां आप एक चीज याद रखेंगे, बहुत जल्द बाजी में नहीं रहेंगे, थोड़ा समय आपको लगेगा लेकिन विश्वास दिलाता हूं कि आपको पूरी तरह से समझ में आएगा यह question है कि 7 month के लिए average जो है, वो 800 है तो 7 month का कुछ भी है, माल यह आपके पास कुछ भी था, ठीक है आपको 1st month में X रूपीज था, 2nd month में Y रूपीज था, 3rd में Z था इस तरह से करते-करते आपको 7 times था, तो इस सभी इतने था इसको sum और इसको जब आपने 7 से डिवाइड किया तब आपको क्या मिला, 800 मिला similarly यह जो 5 है, यह जिसे X था करते 5 आप था then 5 से आपको डिवाइड किया तब इसका average आया, यह आपको 500 है तो आप एक चीज देखेंगे, यह उपर में क्या है, sum है और यह number of months या number of जो बोलना चाहेंगे, वो है that is equal to यहाँ पर यह average है यानि यह जो sum की बात करेंगे, वो क्या होगा, this into this हो जाएगा यहाँ लिखेंगे, average आप लिखेंगे, average expenditure है ना expenditure for 7 months है ना, for 7 months, that is rupees 800 therefore, यह हो गया क्या, total हो गया तब, therefore आप लिखेंगे total expenditure for 7 months, ठीक है ना, कितना होगा इस से यह multiply हो जाएगा, that is आपको होगा 7 into 800 आप 5600, that is 5600, 5600, 5600 actually नहीं बोलना चाहें आम लोगों को average आप बात करेंगे, average expenditure 4, 5 months, नीचे मैं है न, 4, 5 months, यह है आपका रूपीज 500, sorry यह होना चाहित आपका 900, यह 900 होगा, यह आपका है 900, therefore यहाँ पर आप क्या करेंगे, total देखी यह 900 है, therefore total expenditure 4 आप लिखेंगे, कितना, 5 months, इससे यह multiply हो जाएगा, rupees 4,500, यह हाँ आप simply लिखेंगे, total expenditure, 4, यह 7 months, यह 5 months, total कितना हो गया, 12 months, is equal to this plus this, यह दुनों add हो जाएगा, इसको जदी आप add करेंगे, तब कितना होगा, इसको जदी add करेंगे, 10,100 होगा, therefore आप लिखेंगे, average है न, average monthly सिधे लिखेंगे, average monthly expenditure, कितना होगा, यह 10,100 divided by कितना, 12 months का ही है, by 12, that is आप करेंगे, rupees यह निकालेंगे, 841.66, answer, कितना आप बनाते हैं, आपको 100% सही, है, इसमें और किसी परकार का बहुत shortcut method की जवरत नहीं है, यह सबसे shortest method है, आप इस तरह से बनाएगे, अच्छा लगेगा, जदा सजदा question पूछेंगे, share करेंगे, हमको भी बहुत अच्छा लगेगा, thank you so much.